नमस्कार आप देख रहे न्यूज वॉल इंडिया मैं हूँ आपके साथ चुहे से अभी श्रिलंका में नेता और प्रदर्शनकारियों के बीच बवाल फीक से थमा नहीं था कि एक और देश की तस्वीरे ठीक वैसे ही दिखी जैसे कुछ दिन पहले श्रिलंका की आई थी बुधवार को इराग की राजधानी बगदाद में हजारों प्रदर्शनकारी सुरक्षा के घेरे को तोड़ कर संसत के भीतर घुश गये ये प्रदर्शनकारी शिया मुस्लिम धार्वी नेता मौलाना मुक्तदा अल सद्र के समर्थक दे अब सवाल ये उठता है कि आखिर इस प्रदर्शन के पीछे की वज़ा क्या है क्यों बॉखलाए प्रदर्शनकारीयों ने किया संसत पर कबजा सबसे सुरक्षित इलाका होने पर भी क्यों हुआ प्रदर्शनका शिकार आईए जानते हैं इन सवालों के जवाब बुधवार को इराग की राजधानी बगदाद में हजारों प्रदर्शनकारी संसत के भीतर घुस गए और नारे बाजी करने लगे इराके संसत की ये तस्वीरे देखकर आपके जेहन में भी श्रिलंका की पुरानी तस्वीरे आ गई होंगी जब इसी तरह वहाराष्ट पती भवन पर भी कबजा कर लिया गया था इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि कई प्रदर्शनकारियों ने संसत के अंदर इराके जंडा लहराते हुए नारे बाजी कर रहे हैं कई प्रदर्शनकारी तो टेवल और कुर्सियों पर चड़ गए सेल्फी लेने लगे गाना गाने लगे और डांस करने लगे वहीं कुछ तो सोफे पर बैठ कर सिगरेट के कश लगाते हुए भी दिखाई दिये चलिए अब ये भी जान लेते हैं कि ये प्रदर्शनकारी है कौन दरसल ये प्रदर्शनकारी मुहम्मद अलसुदानी को प्रधानमंत्री उम्मिद्वार के तौर पर नामांकन का विरोध कर रहे थे इराक में प्रदर्शनकारीों के संसद में घुसने के पीछे की वज़ा वैसे तो कई सारी है लेकिन इनमें सबसे बड़ी वज़ा ये है कि इराक में पिछले नौ महीनों से यहां ना तो कोई अस्थाई प्रधानमंत्री है ना कोई मंत्री मंडल और ना ही कोई सरकार है यानि लोकतंज के नाम पर सिर्फ तमाशा है यही वज़ा है कि वहां राजनितिक अराजक्ता के स्थिती बन गई है यानि जिस तरह शुलंका में राजनितिक संकट के बाद भीड ने संसत को पंधक बना लिया था अब कुछ वैसी ही हालत इराक में बन चुकी है आपको बता दे कि इराकी संसत बगदाज शहर के उस ग्रीन जोन क्षेतर में मौजूद है जिसे देश का सबसे सुरक्षित अलाका माना जाता है तो देखा आपने मामला है क्या मगर ये कहानी अभी भी अधूरी है अब आपको बताते हैं कि इराक में हो रहे इस विरोध प्रदर्शन के पीछे की कहानी क्या है इराक में चुनाओ और चुनाओ के बाद खड़ा हुए पूरा का पूरा बवाल चुनाओ कब हुआ, किसने जीता, फिर क्या हुआ और इराक की संसद में कितनी सीटे हैं चलिए वो भी अब आपको बताते हैं अपनी इस रिपोर्ट में इराक के ग्रेन जोन को निशाना बनाया जाना इस लिहाद से भी काफी एहम है क्योंकि यहां अमेरिकी दूतावास के साथ-साथ तमाम सरकारी इमारते मौजूद हैं दरसल पिछले साल इराक में चुनाओ करवाये गए थे जिसमें श्रिया धर्मगुरू मौलाना मुक्तदा अलसद्र की पार्टी ने 339 सीटो वाली इराक की संसद में कूल 73 सीटे जीती और सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी लेकिन आखिर ऐसा क्या हुआ कि सबसे ज्यादा सीटे मिलने के बावजूर सरकार बनते बनते रह गई दरसल पिछले साल अक्टूबर में इराक में चुनाओ करवाए गए थे इस चुनाओ में श्रिया धर्मगुरू मौलाना मुक्तदा अलसद्र की पार्टी ने 339 सीटो वाली संसद में 73 सीटे जीती और संसद में सबसे बड़ी पार्टी बन गई लेकिन मौलाना सद्र ने दूसरे दलों के साथ मिलकर काम करने से इंकार कर दिया जिसके चलते गटबंधन की सरकार का गठन नहीं हो पाया बहरहाल अब देखना यह होगा कि इस प्रदर्शन को लेकर वहां की राजनितिक दलों का अगला कदम क्या होगा और कब तक यह जारी रहेगा ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस वर्ल्ड इंडिया